नमस्कार आप देख रहें प्राइम टीवी और मैं हूँ आपकी साथ नंदिनी यादोव वक्त हो चुका है पच्छाथर जिले की पच्छाथर बड़ी खबरों का बाके बिहारी कोरिडोर मामला पहुंचा सुप्रिम कोड गोस्वामी समाज की याज का परतेश जन्वरी को सुनवाई कानपूर में बगार परविशन इस्टंट बाजी पर एफ आई आर बाइक कमपनी के उस से कराई जारे इते इस्टंट बाजी पंदर पंदर हजार का चालान बारारसी की तरब मेरट में मनेगा भारत माता मंदर सौ साल पुराने मंदर का क्या जारा जरूरोधार आयोधा के नर्सिंग मंदर के महंत राम शरड़ दास लापता फोन बंद होने के बाद पुजारी ने दर्ज कराई रिपोर्ट मतुरा में पुलिस और बदवाश में मुर्बेड गोली लगने से 25,000 का इनामी घायल 1.65 लाख लूटे थे मेरेट कॉलेज में छात्रों के दूगूटों में खूनी संगर्स ताबर तोड गोलियां चलाई लाठी डंडों से माराच छात को किड्नेप करने आये थे तिहरे हत्यकान में फार्म हाउस मालिक सभी तुचार गेर अफ़तार घायल सुरिश प्रधान की भावी निकर आई थी अफ़ाई यार फिरोजाबाद में SBI की पहल स्वैम सहायता समुक के महिलाओं को दिया 3.29 करोड का लोन आर्थिक किस्ति होगी मचबूर्ट बहराईच SBI ने की लंबित विवेशनौव की समिक्षा बोले फर्यादियों को मिले तत्वारित ने आये बागपद में अपराधी ने दरूगा की पिस्टल से जोका फायर पेशी के लिए कोट में ले जा रहे थी पुलिस बालवाल वचे पुलिस करमी बियाश्यों में राद भर सड़क पर छात्राओं का धर्डा कहा वी सी खुदा कर सुनेंगे तबी खत्म होगा प्रदशन और रया में मनाये गया निक्षद दिवस रोग्यों को दी गई पोशड पोटली देश की टीवी मुक्त बनाने में सहीों की अपील की गई गाजयाबाद में जेल के दुबंदियों पर एफ आई यार गलत नाम बता कर एंट्री पाई और कोट का आदेश लेकर छूटा बोजाफर नगमी सरकारी ट्यूब बेल का ट्रांसफार्मर चूरी डात में ले गई बदमाश 1.75 लाख का नुकसान बारबंकी में बहु बेटे ने मां की हत्या की मामूली बात कोले कर गला दबा दिया पुलिस ने आरोपियों को किया गे रफतार पतेपूर में ट्रक में बाइक में मारी ट्रकर एक के मौत महिला वई यूब कमभीर हालत में कानपूर रेफर मुकदमा दर्च बागपद में अवैत खनन पर एस्टियम की कारेवाई छापा मार कर दो ट्रेक्टर टाली और एक मसीन पकड़ी माफिया मौके से फरार शावस्ती में ट्रेक्टर टाली निकलते समेट धसी पुलिया हासे मिचालक समेट दो लोग चोटिल अस्पताल में कराए गया भरती वदोहीं में हाईवे पर पकड़ा गया गोवन्चु से भरा ट्रक पुलिस ने दो तसकरों को क्या गिरफ्तार बंगाल जा रहे थे आरोपी मैनपूरी में प्रधान पती हत्याकान में आरोपीों को आजीवन का रावास कोटे 30-30 हजार का जुर्माना भी लगाया फिर उजाबाद में मकान का ताला तोड़कर चोरी नगदी वर सोनी चांदी क्या भूशर ले गए चोर परिवार दूसरे घर में सो रहा था बागपत एस्पी ने देरात क्या गश्ट सुरक्षा विवस्था का लिया जाय जाए बैपारियों से की बात संग्दीदों के लिए तलाशी बहराज में भारत नेपाल सेमा परविदेशी सरा बरामत तसकर गिरफतार एमबैस पी और पुलिस ने सयुक्त रूप से कारिवाई की महराज गंज में परिक्षा देनी आई चात्रा का केड़ने पुलिस ने क्या बरामत एंजियो चलाती है चात्रा अलिगर्ण में विड़ी दो सबुदाय आधी रात पांच घंटे बवाल पत्राव फारिंग भीड में फसे डियम एसेसपी दस थारों की पहुँची फोर्स आयोध्या में तपस्वी चावनी पर स्वामत जित्व का विवाद आया है परमाहसरचार का दावा मामूली विवाद में चात्रों ने आपस में कीमार पीट चंदौली में संदिक परिस्यत्यों में कई छोपड़ियों में लगी आग आग में लगने से बच्चे समिचार बकरियों की हुई दर्दनाक मौत कन्योज में संदिक परिस्टियों में बस में लगी आग कानपूर से दिली जा रहे थी बस सूचना पर पहुंची पुलिस आग बुजाने में जूटी सपाव धायक इर्फान सूलंकी को राहत नहीं गैंक स्टर मामले में कोट पे खारिश की बिल इर्फान पर घर जलाने का आरोप लखेंपूर खेरी में चोरों ने जिला सहकारी बैंक को बनाया निशाना तीस लाग की चोरी को अंजाम देकर फरार हुए चोर अम्रोहा में टेक्निकल एजुकेशन विजिट का किया गया आयोशन जिसमें करीब 156 चात्र चात्राओं ने अपने प्रधानाचारे के साथ लिया भाग और एया में सामोईक दुशकर मुवधर्म परिवतन का दबाव बनाने वाला मुख्य आरोपी गिरफ्तार अन्य आरोपियों की तलाश में जूटे पुलिस अम्रोहा में आपकारी विभाग की टीम को मिली सफलता आपकारी विभाग में अवैद विदेशी सराब के साथ एक कोकिया गिरफ्तार और आया पहुँची प्रविट तोंगाडिया ने अपनी हिंदुवादी उद्देश का क्या बखान बोले हमें सिर्फ हिंदुओं की शिंता करने वाला बना है बांदा में अग्याद खूखार जानवर ने किसान के उपर किया हमला किसान और खूखार जानवर में चला अधे घंटे का युद्ध बेजनौर में हिंदु नेताओं पर हमले को लेकर कलेक्रेट महुंचे बजरंग दल कारे करता राश्चपती के नाम संबोधित तजला प्रशास्तन को सौपा ग्यापन फिरोजाबाद में फिरसे गरमाया एमबेबियस चाथ की मौत का मामला नयाई की मांग को लेकर धनी पर बैठे परिजन गाजयाबाद में रेस्टूरेंट में पुलिस और आपकारी विवहाग की चापे मारी चापे मारी में बरावद हुई शराब कॉर्णा में इलेक्टरोनी के दुकान में दिखा दबंगो का कहर दबंगो ने दुकान में घुस कर तोड़ फोर की मामले की जाच में जुटी पुलिस कास्याबाद में प्रिशासन दुआरा की गए चोटे बच्चों की स्कूल की छुटियां खत्म आफ लाइन पढ़ाई दुबारा से हुई शरू रूम हीटर से जलकर हुई महिला की सही तो दो मासुम की मौत के मामले का हुआ खुलासा महिला का भाई ही निकला कातिल गाजियाबाद में कार के शोरों में घुसकर बदमाशों ने लूट की घटना को दिया अन्जाम बदमाशों की तलाश में चुटे पुलिस हर्दोई में खनन माफिया के गूर्गों ने बोलोरो कार में डंफर में मारी टककर बालवाल बचे सवार पुलिस जांच में उटी कानपूर जिला कारागार पहुँचे मंत्री धर्मवी प्रजापती मंत्री रे कैदियों से समात के बाद कैदियों को किया कंबल वित्रण कास गंच में आयुजित हुआ कैरम टोनामेंट टोनामेंट में मोहला खेरू की ठीम बड़ी विजेता विजेता टीम को किया गया प्रोस्क्रिप कानपूर में चार दिवसी ग्रेंड होजरी और एवं गार्मेंट स्फेर का किया गया शुबारंब बड़े ही शहर की गार्मेंट वहोजरी उद्धियों की पहचान बड़ेगी मैनपूरी पुलिस को मिली बड़ी सफलता चड़ा पुलिस के हते इनामिया आरोपी आरोपी के पास एक तमंच्छा और दो कार्टूस में बरावद कानपूर में यूती ने इंटर कॉले संचालक पर लगाया रेप का आरोप पिलत यूती ने थाने मिल्लेखे तश्रीकाय देकर लगाई निया आएक गुहार संभल में गर्वती महिलाव चोटे बच्चे को राशन ना देने पर ग्रामिणों ने लगाया आरोप राशन ना देने को लेकर ग्रामिणों में दिखा आक्रोश सुल्तानपूर में पल्टी ट्रेक्टर ट्राली हासे में यूवक की बहुत बसूरी के लिए पुलिस पर ख़देने का आरोप मायावथी के पक्ष में आय सपा सांसस शफिकुर रह्मान बर्क बोले मायावथी ने जम कर काम क्या है जुल्मजाती रोखनी को उनकी जरूरत है सहरनपूर में आयूजन हुआ याताया सुरक्षा का बियान निस्ट्री का लगा कर सेव ड्राइव के अपील की गई संभल में स्वास्विवा के कारेवाई कारेवाई से अवयद रूप से संचालित हॉस्पिटल संचालकों में मचा हड़कम लखीमपूर खेरी में एक सब्ता के भीतर पांच बच्चों की मौत मौत के बाद स्वास्त महकमी में मचा हड़कम आग्रा में 19 से 22 जन्वरी तक आयूचित सांसत खेल प्रतियुकता का आयूचन राजवर्धन सिंगराथोर करेंगे शुबारम कानपूर में मास्टर चावी के मदल से करते थे बड़ा कान खुलासा करने के बाद पुलिस भी हुई है रान माहराज स्याय शिव सेना के कारेकरता पहुशे लाल के लाए कारेकरता और सीक्योर्टी के बीच हुई नोगजोग लखनव विश्वेदाले में सभा के नाम पर संग्राम चात्र संगठन के दो गूट आपस में भीड़े जैश्रीराम के नारे से गूझ उठा एलियो जोशी मट के बाद और रया में भी मकानों में आई दरार मकानों में आई दरार वफर्ष की बैठने के वज़ो जानने के लिए टीम की गठी थी बदायू में चोरों ने बंद घर में चोरी की चोरी ने घटना को अंचाम देकर फरार हुए चोर चानबीर में जूटी पुलिस फरुखाबाद में किसानों के साथ करीब 24 घंटे गती रोद बरकरार किसानों सेक्रों गोवन्शु को बीते दिन तैसल परिसर में कर दिया था बंद गाज्याबाद में चलती कार में लगी आग, कार में सवारत लोगों ने कूट कर बचाई अपनी जान आग लगनी से कार जल कर हुई राख मौलाना सूफियान निजामी का बड़ा बयान बोले दाढ़ी और टोपी की बुन्यात परहिंसा का निशाना बनाया गया गोर्णा में बुला कर युवक की हत्या हत्यारों ने हत्या कर्शव को जाडियों में फेका युवक की हत्या होने से छेत्र में फैली संसनी स्मार्ट सिटे ओफिस में G20 और GIS मीटिंग में नगर आयूक तने सकती के साथ कारे में तीची लाने के लिए आदेश दिये कानपूर में पुल से 40 फीट नीचे जागिरी कार हासे के वक्त कार में सवार थे तीन लोग गोविन्द पुरी पुल पर अचानक हुई खटना स्वाक्ष भारत अभियान के तहर स्वाक्ष वरासत अभियान में आई तेशी बैपारियों और परेट्रकों को स्वाक्षता के प्रतिक किया गया चावरूक कानपूर में थाने पहुँचे आक ब्रिद का कास्मिक मौत हो गई पुलस ने शव पोस्ट मार्टम के लिए भीजा हार्ट अटेक पड़ने से मौत के आशंका लखनव के टेड़ी पुलिया के पास लगा जाम लगातार जाम लगने से लोग हो रहें परिशान अलिगंज सब्जी मंडी के पास लगता है जांग कोख्यात बंदमाश नितेश कुमार को यूपी एस्टियफ ने दबोचा नितेश कुमार पर बिहार पुलिस ने रखा ता पचास हजार का इनाम राय बरेली में विशेज टीका करड की होगी शुरुवात नौ से बीच जनवरी तक चलेगा टीका करड अभियान फरुखाबाद में एक और जगह से सैकडों गोवन्शों को बंद करने का मामला आया है सामने ग्रामिडों ने अधिकारियों पर भी लगाया आरोप हापुर में कायकल टीम ने जांच सीसी की विवस्था की मरीज से लिया फिटबैक रिपोर्ट के बाद केंदरे टीम करने आएगे निरक्षड बस-बस सरकार में मंतरी रह हाजी याकुब कुरेशी और उनके बेटे को अलग-अलग जेल में भेजा गया है याकुब कुरेशी सोनबाद जेल में भेजा गया इटावा में इस्पैनिस महिला का बैक चुराने वाला गिरहतार 400 यूरो विदेशी मुद्रा और चोरी का मुबाइल भरामत किया गया आज के लिए 75 जिले की 75 बड़ी खबरों में बस अतना ही देश जुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे ये प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार